नमस्ते दोस्तों, welcome to the Gyaan electrical. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं BUS PT और LINE PT क्या होता है सबस्टेशन में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सपोज फ्रेंड आप समझिए कि ये एक जो है वो बस है और ये बस को कनेक्ट और डिस्कनेक्ट करने का काम जो है वो बस कपलर करती है कि ये बस ए और बस बी दोनों को कनेक्ट और डिस्कनेक्ट, सेपरेट और कनेक्ट करने का काम ये बस कपलर जो है वो करता है। अब गाइस क्या है कि दोनों बस, ये बस ए है और ये बस बी है, दोनों साइड एक एक इनकमिंग आ रहा है, तो वो इसको काफ़ी जगह पे इनकमर बोला जाता है और कहीं पे लाइन बोला जाता है। तो सपोज आप समझिए कि यहाँ पे लाइन वन लिखा है और ये जो है लाइन टू है, दोनों लाइन वन और लाइन टू जो आ रहे हैं। अब इस LINE PT जो है वो ऑलवेज कनेक्टेड रहती है लाइन के साथ, मतलब कि सपोज आप समझिए ये जो है वो एक ब्रेकर है, सर्किट ब्रेकर है, और ये जो वाला पार्ट है वो इस क्या है कि सर्किट ब्रेकर का इनकमिंग में, मतलब कि सर्किट ब्रेकर जब ऑन होगा तभी आउटगोइंग निकलेगा और ये आउटगोइंग वाला पार्ट है। और सर्किट ब्रेकर अगर ऑफ होगा तो भी यहाँ पे इनकमिंग में तो सप्लाई आके पड़ा ही रहेगा जब अपस्ट्रीम से वोल्टेज आएगा तब। तो गाइस आप सपोज समझिए कि अपस्ट्रीम से जो पावर है वो चार्ज है, तो क्या है, और ये ब्रेकर जो है हमारा ऑफ है, तो ये जो LINE PT है वो ऑलवेज इनकमिंग साइड लगाया रहता है, ब्रेकर के इनकमिंग साइड की। ब्रेकर अगर इवन ऑफ है तो भी ये LINE PT है वो सेंस करेगा वोल्टेज और आपको दिखा देगा कि भाई अपस्ट्रीम से तो पावर जो है वो आ रहा है। तो गाइज जो इनकमिंग सॉरी जो LINE PT जो रहती है वो ऑलवेज इनकमिंग साइड, मतलब कि ये जो ब्रेकर है उसके इनकमिंग में ऑलवेज LINE PT लगा रहता है। तो यहाँ पे यहाँ पे लाइन वन, ये लाइन वन की pt है, सेम वे ये जो pt है वो लाइन टू की pt है, ये जो है वो bus coupler bus section A की pt है और ये जो है वो बस सेक्शन बी की pt है। यानी कि ये LINE PT है, ये दोनों LINE PT है और ये दोनों जो है वो BUS PT है। अब चलो आगे बात करते हैं कि ये कैसे काम करती है। अब फ्रेंड्स सपोज समझिए कि अपस्ट्रीम में से जैसे ही अभी मैंने आगे बताया वैसे अपस्ट्रीम में से आपने फीडर को चार्ज करवा दिया, तो अपस्ट्रीम में से जैसे ही आप फीडर को चार्ज करवाओगे तो क्या होगा गाइस कि यहाँ तक सप्लाई आके पड़ा रहेगा क्योंकि ब्रेकर हमारा ऑफ कंडीशन में है। तो ये जो है सप्लाई आया वो एनर्जाइज हुआ तो यहाँ पे कुछ आपको वोल्टेज मिलेगा। अब ये वोल्टेज जो है वो LINE PT जो है वो सेंस करेगी। LINE PT सेंस करके जो रेशियो की LINE PT होगी, सपोज आप समझिए कि 6.6 केवी की 6.6 केवी बाई 110 वोल्ट की LINE PT है, तो क्या करेगा कि ये LINE PT जो है उसका आउटपुट 110 निकलेगा, वो डायरेक्टली आपके वोल्ट मीटर या तो फिर मल्टी फंक्शन मीटर में जाएगा, वहाँ से रिले में भी जाएगा, जहाँ जहाँ पे दिया होगा सप्लाई, मतलब जहाँ जहाँ पे आपने फीडबैक लिया होगा वोल्टेज का, वहाँ पे ये LINE PT में से डायरेक्टली वोल्टेज जो है वो डायरेक्टली दिखा देगा जो भी इंस्ट्रूमेंट है या रिले है उसमें। तो क्या है कि आप डायरेक्टली इनकमर की जो रिले लगी रहती है उसमें भी देख सकोगे कि भाई अपस्ट्रीम में से वोल्टेज आ गया है या नहीं आया, या तो फिर वहाँ पे वोल्ट मीटर लगा है या तो फिर मल्टी फंक्शन मीटर लगा है, तो वहाँ पे भी आप देख सकते हो कि भाई अपस्ट्रीम तो चार्ज हो गया है और वोल्टेज भी ब्रेकर के इनकमिंग तक आके पड़ा है, अब आप ब्रेकर को ऑन कर सकते हो। तो ऐसा आप अंडरस्टैंड कर पाते हो, इसीलिए LINE PT रहता है कि भाई अपस्ट्रीम में जैसे ही आपने बोला कि चार्ज करो तो वो चार्ज किया तो आपको पता भी चलना चाहिए कि भाई डाउन स्ट्रीम में वोल्टेज पहुंचा है नहीं पहुंचा, तो वो सेंस ये LINE PT थ्रू होता है। तो LINE PT ऑलवेज ब्रेकर के इनकमिंग में रहती है। अब गाइस क्या है कि जैसे ही आप ब्रेकर को करोगे ऑन, जैसे ही ये इनकमर ब्रेकर को ऑन करोगे तो क्या है कि पावर जो है वो आपका डायरेक्टली चार्ज होगा और ब्रेकर के आउटगोइंग में से सप्लाई निकल के पूरा बस जो है वो चार्ज हो जाएगा। और फ्रेंड्स ये जो बस चार्ज हुआ तो क्या हुआ कि ये जो BUS PT है वो क्या करेगी, वो ये जो है वो BUS PT है और BUS PT जो है वो डायरेक्टली 6.6 के वी बाई 1110 वोल्ट जो है वो अकॉर्डिंगली आउटपुट करके वो BUS PT में लगा हुआ मल्टी फंक्शन मीटर है, वोल्ट मीटर है या फिर रिले है, उसमें दिखा देगी कि भाई बस का भी वोल्टेज कितना आ रहा है, वो डायरेक्टली मेजर करेगी और वो आपको यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट जो है उसमें दिखाई देगा। तो गाइस आई होप आप समझ गए कि जो LINE PT जो रहती है वो लाइन का वोल्टेज अवेलेबल है या नहीं है या तो फिर कितना वोल्टेज आ रहा है वो दिखाती है, और BUS PT जो है वो बस का वोल्टेज कितना आ रहा है वो दिखाती है। प्लस गाइस LINE PT जो है वो क्या है कि LINE PT से जो रिले में जो कनेक्शन जाता है उससे हम क्या कर सकते हैं कि रिले में जो LINE PT से फीडबैक लिया रहता है वो ओवर वोल्टेज, अंडर वोल्टेज वो सब सेंस करती है और अकॉर्डिंगली ट्रिपिंग प्रोवाइड करती है। प्लस गाइस ये BUS PT और LINE PT का कॉम्बिनेशन लेके हम एटीएस भी कर सकते हैं, यानी कि ऑटो ट्रांसफर सिस्टम। तो इस ऑटो ट्रांसफर सिस्टम पे मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बनाया, अगर आपको देखना है तो यहाँ पे आई बटन पे जाके वो क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हो कि उसमें LINE PT और BUS PT का कनेक्शन कैसे रहता है और कैसे फंक्शन करती है। बट गाइस मैं आपको बता दूं कि LINE PT और BUS PT का रोल ये है कि वो आपको वोल्टेज इंडिकेट करता है कि भाई LINE PT है तो वो लाइन का वोल्टेज यानी कि इनकमर का वोल्टेज कितना है, BUS PT है तो बस का वोल्टेज कितना है वो आपका दिखाती है। प्लस गाइस वो रिले में सेंसिंग देती है वोल्टेज का कि भाई रिले में सेंसिंग देती है वोल्टेज का, तो हमें पता चलता है कि ओवर वोल्टेज अंडर वोल्टेज से हम सिस्टम को प्रोटेक्ट कर पाते हैं रिले थ्रू। तो गाइस आई होप आप समझ गए कि ये जो है वो LINE PT है वो ऑलवेज इनकमिंग साइड में लगी रहेगी और ये जो है वो BUS PT है वो ऑलवेज बस का जो वोल्टेज है वो आपको मेजर करके दिखाएगी। तो सेम वे गाइस जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो ये लाइन वन और ये बस, बस ए का हुआ, सेम वे ये लाइन टू की LINE PT है और ये बस बी की LINE PT है। तो फंक्शन अभी गाइस क्या है कि BUS PT बी का भी फंक्शन BUS PT एक ही तरह है और LINE PT टू का भी फंक्शन LINE PT वन जैसा ही है। तो आई होप आप समझ गए कि LINE PT और BUS PT क्या होता है।